चुनावों में hijab से लेकर गन्ना जिन्ना तमाम मुद्दे हैं जिन पर बवाल छिड़ा हुआ है, संग्राम छिड़ा हुआ है। आ, आ, उनकी सुरक्षा को लेकर भी कई सारे आ, सवाल खड़े हुए। देश की संसद में asaduddin owaisi साहब ने कहा कि यूएपीए आखिर उन लोगों पर क्यों नहीं लगाया गया जिन्होंने मुझ पर हमला किया। इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए आज तक के इस कारवां में हमारे साथ जुड़ रहे asaduddin owaisi जी, जो कि AIMIM के अध्यक्ष हैं। सर, इससे पहले कि हम उत्तर प्रदेश के तमाम चुनावी मुद्दों पर एक चर्चा करें, सबसे पहले hijab पर आप बढ़ चढ़कर बोल रहे हैं, लेकिन देखिए एक, एक, एक स्कूल, एक, एक स्टेट ने ये डिसाइड किया, वो ये कह रहे हैं कि hijab को हम परमिशन नहीं देंगे। अब उसकी बिसात पर अगर उत्तर प्रदेश में ध्रुवीकरण की पॉलिटिक्स हो रही है तो क्या ये सही है? और उस बच्ची के लिए, मुस्कान के लिए क्या कह रहे हैं आप?
नहीं, देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि आपने ये कानून कब बनाया? नोटिफिकेशन आपने परसों जारी किया ना, तीन दिन। उसमें क्या कहा आपने कि equality, integrity and doesn't hinder with public order.
हम्म।
मैं कर्नाटका गवर्नमेंट को ये कहना चाह रहा हूं कि वो जाकर पुट्टू स्वामी जजमेंट पढ़ लें।
हम्म।
पुट्टू स्वामी जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने कहा गया कि चॉइस फंडामेंटल राइट है, आप किसी से ये नहीं कह सकते कि क्या पहनना क्या खाना। दूसरा, सुप्रीम, हम कर्नाटक सरकार से कहते हैं, केरला हाई कोर्ट का एक जजमेंट है जिसमें केरला हाई कोर्ट ने कहा कि scarf is protected under article 25(1)।
हम्म।
तीसरा, हम ये कहेंगे कि ये आर्टिकल 14 का वायलेशन है, आर्टिकल 15 का वायलेशन, आर्टिकल 19 का वायलेशन है। सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट है NALSA versus union of India, ऐसे तीन चार जजमेंट्स हैं।
ठीक है।
अब मेरे को ये बताइए कि भाई अगर कोई लड़की पहले से hijab पहन रही है, ये परसों परसों नहीं पहना गया, अचानक आपको क्यों ख्याल आ गया भाई, और आप ये नोटिफिकेशन क्यों जारी करते?
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे अहम बात यह है कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस का एक डेटा है जो मोदी सरकार ने दिया, जिसमें यह कहा गया कि 21.9 मुस्लिम गर्ल्स जो 3 और 25 साल के हैं वो कभी एजुकेशन लिए ही नहीं।
हम्म। हम्म।
आपका नारा है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, ये ब-, बच्ची पढ़ रही है कॉलेज में जाकर, स्कूल में पढ़ रही है, आप क्यों रोकना चाह रहे हो उनको?
हम्म। हम्म। हम्म।
रोकने का मकसद क्या है आपका? आप तो पढ़ाइए ना। हाँ, hijab पहन रहे, hijab और निकाब जो है वो कुरान में आयात में लिखा हुआ है, कुरान की आयात में है, वो तो फर्ज है हर एक को, महिला को।
हम्म। हम्म।
आप नहीं पहनते अलग बात है, मगर वो तो उसका जिक्र है।
हम्म।
और उस लड़की मुस्कान ने जो मुजाहरा किया बहादुरी का, मैं कहता हूं बिल्कुल बहादुरी का मुजाहरा। आप एक 25-30 लड़के भाग कर आ रहे हैं, एक हुजूम, और नारे लगा रहे हैं, डरा रहे हैं। लोग ये नहीं बता रहे कि उसको अंदर आने से रोका गया था उस लड़-, लड़की को, वो अपना असाइनमेंट सबमिट करना चाह रही थी, वो लड़की आई, तो उसमें इसको ध्रुवीकरण राजनीति क्यों बोलेंगे?
हम्म। नहीं, लेकिन अगर सर, सरकार का ऑर्डर है ना सर, तो कोर्ट में चैलेंज कीजिए।
नहीं, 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 सुनिए, नहीं। हाँ, चैलेंज हुआ है ना।
हाँ, तो वही कह रही हूँ, उसका इंतजार कीजिए।
नहीं, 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 ना, ना, पॉलिट-
पॉलिटिक्स क्यों? क्या कहते हैं owaisi साहब? कहते हैं अगर आज झुक गए तो हमेशा तुमको झुकाएंगे।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
क्यों?
इसलिए कि उस लड़की ने जो बहादुरी दिखाई, चाहे वो अगर वो मुसलमान ना भी होती तो वैसी बोलता वो बात को।
हम्म।
मैंने अपनी तकरीर में, अब यही आप प्रॉब्लम है, मैंने उस तकरीर में कहा कि हर उस समाज को जिसको दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है, चाहे वो किसी मजहब का हो, दलित हो, कुछ हो, आपको अपनी लड़ाई लड़ना पड़ेगा। कि क्या बात है कि एक लड़की जा रही है और 25-30 का हुजूम उसको खामी नारे लगाएगा? ये कौन, ये, ये, ये कौन सा मिजाज है बताइए आप?
हम्म, नहीं ठीक है, उस, उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, लेकिन आइडेंटिटी पॉलिटिक्स पे आप क्यों इतना थ्राइव करते हैं सर?
ये, ये क्या आइडेंटिटी पॉलिटिक्स नहीं है ये, ना ना ना, ये मेरा कॉन्स्टिट्यूशनल ना, नहीं, सुनिए सुनिए, अरे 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 मत बोलिए ना, मत बोलिए, मत बोलिए, खामियाजा भुगतेंगे 10 तारीख को।
hijab का मुद्दा आएगा तो ओवैसी साहब बोलेंगे। आपको पता है सर, पोलराइजेशन रोकने के लिए बाकी पार्टियां आज कोई बोल भी नहीं रहा मुस्लिम्स के लिए।
कॉन्स्टिट्यूशन मोरालिटी का तकाजा ये है कि आप बोलें, आप बोलें, आप डर क्यों रहे हैं? आप क्यों डर रहे हैं? कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का तकाजा है, बोलिए ना। जब मैं आपको सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट, अच्छा मैडम और एक बात सुनिए, आपको जानकर हैरत होगी, फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप जो कराता है, 2014 में उन्होंने कहा कि hijab पहन के फुटबॉल खेल सकते हैं आप। इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन दो हजार सोलह सत्रह में कहा कि आप hijab पहन के बास्केटबॉल खेल सकते हैं। कहां लेकर जा रहे हैं देश को ये लोग? hijab पहन के फुटबॉल वर्ल्ड कप खेल सकते हैं, hijab पहन के इंटरनेशनल बास्केटबॉल टूर्नामेंट में हिस्सा ले सकते हैं। आप क्या कर रहे हैं? फिर आप बोलते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ मुसलमान। अच्छा, ये सब कहाँ गई मोहब्बत मोदी जी की, बीजेपी की? मैं मुस्लिम महिलाओं का भाई हूं, कहाँ के भाई हैं आप? किधर के भाई हैं आप? दीजिए ना, ठहरिए ना सामने उन लोगों के, आप क्यों नहीं ठहरते आप उनको? तो सब ढकोसलेबाज। अच्छा आखिरी बात, बीजेपी की रैली में आपने भी दिखाया कि बुरखा पहनकर बैठी हुई हैं पूरी महिलाएं। अरे भैया, फिर जब क्या कर रहे थे आप? मिठाई खा रहे थे, मुंह में लड्डू फूट रहे थे आपके।
हम्म,
नड्डा जी को आरती उतार रहे हैं, वही बुरखा नकाब जब बहुत अच्छा है। अरे ये क्या है, हिपोक्रेसी है ये, क्यों डबल डबल चेहरे बनाते हैं?
वो, वो कह रहे हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में इससे एक, एक खाई बनती है, एक आइडेंटिटी के इर्द गिर्द।
ना ना देखिए मैं ना क्वालिटी देखिए,
सर महिला संगठन, आप मुझे बताइए सर, मास्क पहनने के आपकी सांसें फूलती हैं नहीं फूलती? मैं एक सिंपल सवाल आपसे, मैं आपसे नहीं फूलती।
क्यों नहीं भूलती, नहीं भूलती, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल आ, आप बिल्कुल नहीं, आप नियम बनाइए ना, आप कोविड की फर्स्ट देखिए ना, सुनिए सुन ए, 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 एक मिनट देखिए, देखिए आज देखिए आपको अच्छा अच्छा नहीं, नहीं ठीक ठीक है, अच्छा आपको मालूम, सुनिए सुनिए आपको मालूम नहीं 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 मैं मैं प्रोग्रेसिव नहीं हूं।
आप 24 घंटे पहन के रह सकते हैं, आप जब भी घूमते हैं टहलते हैं आप पहनते हैं, लेकिन नियम नियम बनेगा तब आप पहनेंगे ना। और आप चाहते हैं कि महिलाएं हमेशा बुर्के में रहें सर, उस पर एक चर्चा क्यों ना हो? मैं ओपन टू डिस्कशन सिर्फ पूछ रही हूं आपसे, ओपन टू डिस्कशन कि हम उस पर चर्चा करें। आप तो अपने आप को प्रोग्रेसिव बताते हैं सर।
आपको मालूम तवक्कल कारमान कौन थी? यमन की एक लड़की थी जिसको नोबेल प्राइज मिला, hijab में है।
हम्म
अरे अब बताइए ना, नोबेल प्राइज देने वालों को एतराज नहीं है। और मास्क पहनने का मकसद ये है कि कोविड ना लगे।
हम्म
और निकाब पहनने का मकसद ये है कि कुरान में कहा गया कि औरत ये करे और मर्द अगर किसी गैर महरम औरत देखे नजरें झुका लें।
क्यों करे सर?
क्यों? अरे नहीं नहीं, इसलिए इसलिए लिखा गया है कि आपकी चेस्टिटी को, आपकी आ, आपकी इज्जत के लिए, डिग्निटी के लिए सब कहा गया और करते हैं लोग।
क्यों औरत के लिए क्यों लिखा? मैं पूछ रही हूँ आपसे। तो आदमी अपना आंख ढक के चले सर, उसके लिए महिलाओं पर क्यों थोपा जाए?
अरे आ, नहीं नहीं ना ना आदमी ना नहीं सुनिए, चर्चा में बता रहा नहीं, सुनिए सुनिए, ए, एक ए, ए, बिल्कुल बिल्कुल, मैं मैं डिस्कस मैं मैं डिस्कस करने तैयार हूं।
एक चर्चा क्यों ना हो? हर धर्म, every religion should be open to discussion ना। मैं कह रही हूँ कि हर धर्म पर एक चर्चा तो हो सर। हाँ,
अगर मैं किसी एक महिला को देखे जा रहा हूं, घूर घूर के देखे जा रहा हूं, देखे जा रहा हूं, वो गुनाह है। अगर मैं Anjana Om Kashyap से बात कर रहा हूं, एंकर है टीवी इंटरव्यू, तो मैं देख रहा हूं, मगर अगर मैं किसी को देखा जा रहा हूं, देखे जा रहा हूं, तो भाई वो गुनाह है। नजर नीची करो। मर्दों के लिए वो भी हुक्म है, सिर्फ महिलाओं के लिए नहीं है।
लेकिन महिला पुरुषों के लिए तो कुछ बनाया नहीं ना अपने कपड़े में कि इनकी आंखों में पर्दा डाल दो, इनको कहो छुप के बच के बैठने को सर।
क्या क, ना कपड़े है ना म, ना ना मर्दों के लिए कपड़ों नहीं नहीं मर्दों के लिए कपड़ों का हुक्म है।
पूरा ओनस औरतों पे क्यों? बाल ना दिखे, आप जो hijab का कॉन्सेप्ट है क्यों है सर?
किसके? हाँ वो हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, अरे अरे वो तो नहीं नहीं ये ये फेथ का हिस्सा है ना, हमारे चॉइस है।
मैं, मैं सर पूछ रही हूँ आपसे।
अच्छा कोई जबरदस्ती तो नहीं कर रहा है किसी को, चॉइस है।
हम्म
अब फंडामेंटल राइट में चॉइस आ चुका है, 377 हमने हटा दिया।
हम्म
भाई कोई शराब पीता है, अब मैं क्या वो भी शराब पीऊं नहीं पी दूंगा मैं, ठीक है पीजिए आप, आपके मेरे मेरे मजहब में उसकी इजाजत नहीं है।
हम्म
तो हम यही कह रहे हैं भाई, कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी है, फ्रीडम ऑफ चॉइस है, और जब हमको इख्तियार है तो क्यों ना करें। ऐसा मैं किसी को कह नहीं रहा हूं ना कि आप बरमुडा शॉर्ट्स पहनकर मत फिरिए, मैं तो ये नहीं कह रहा हूं ना, ये मेरा ये हमारा एक फेथ का हिस्सा है, हम करेंगे उसको।
अब आते हैं उत्तर प्रदेश पर। योगी आदित्यनाथ, केशव प्रसाद मौर्य सब कहते हैं अब मथुरा की बारी है। कहते हैं सिर पर उनके लाल टोपी है समाजवादी पार्टी और जेब में जालीदार टोपी है। तो वो बहुत उनका उन, उनका जो नैरेटिव है बड़ा क्लियर है सर। वो चाह रहे हैं कि कंसोलिडेट मतलब ध्रुवीकरण हो और हिंदू वोट उनको मिले।
तो यही तो हम कह रहे हैं, पांच साल में कुछ किया ही नहीं ना, साढ़े साढ़े चार साल में। आ, आ, कौन सा कौ, कौन सा एक्सप्रेस वे
एक्सप्रेसवे दिखाते सर, आप भी आए होंगे दिल्ली आगरा एक्सप्रेसवे, दिल्ली आगरा एक्सप्रेसवे पे, दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे आप आए होंगे, दिल्ली मेरठ।
दिल्ली नहीं, कहाँ कितने खड्डे उसमें आप, अरे कितने खड्डे, आप चलिए लखनऊ से, आप चलिए इलाहाबाद प्रयागराज चलिए, हम हम गाड़ी में सफर करते हैं ना, हम देखें कौन सा विकास किया आपने, कहाँ का विकास किया, आपके पास कुछ दिखाने को है ही नहीं ना, इसलिए
हाँ हम्म हम्म अच्छा ये बताइए कि मुरादाबाद, देव देवबंद में आपने कैंडिडेट को उतारा था उमेर मदनी को, आप भी ऐसी सीटें खोज खोज के पहुंच रहे हैं जहां पर तीस परसेंट से ज्यादा मुस्लिम हो।
हम्म। अरे खोज खोज के क्या करेंगे भाई, हम पांच पिछले पांच साल से काम कर रहे हैं, कैंडिडेट पर हमारे आ, संगठन है, लड़ेंगे ना मैडम, खोज खोज के क्या करना है, खोज खोज के।
हाँ हाँ, मतलब ऐसी सीटें आप खोज रहे हैं ना जहां पर लड़ने से फायदा हो।
अरे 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 न, ना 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 ऐसा कोई बात नहीं है, खोज खोजने क्या है ना ना, जो जीतने के लिए लड़ते हैं ना चुनाव तो लड़ेंगे, क्यों नहीं लड़ेंगे, कोई बुरी बात क्या है उसमें।
हाँ, मुस्लिम बहुल और hijab का इशू भी आप हर जगह उड़ा उठा रहे होंगे, कैसा रिस्पॉन्स? क्योंकि ट्रिपल तलाक पे मुझे याद है सर आप बहुत ज्यादा बहुत बोलना नहीं चाहते थे, लेकिन hijab पर आप बढ़ चढ़कर बोल रहे हैं।
नहीं ट्रिपल, अरे
मुरादाबाद इन जगहों पर जब आप बोल रहे हैं क्या रिस्पॉन्स है लोगों का?
तीन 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 मर्तबा ट्रिपल तलाक का बिल पार्लियामेंट में लाया गया, हम ही बोल रहे थे ना, कौन बोल रहा दूसरा?
हम्म
ये, ये देखिए, ये ये एक बच्ची की बहादुरी की तारीफ करना बुरी बात नहीं है।
हम कह रहे हैं अगर वो बच्ची मुस्कान नहीं होती, लक्ष्मी होती, तो हम तारीफ करते उसकी। किसी लड़कों को इख्तियार नहीं है कि आप जाके घेरें किसी लड़की को। क्या, क्या तमाशा है वो? वो ये तो आप गुंडागर्दी कर रहे हैं ना। किसी महिला के खिलाफ कैसा करेंगे आप? नहीं कर सकते साहब। अरे भाई, किसी की बेटी है वो, किसी की आ, कुछ भी औलाद हो सकती है, आप कैसे घेर के नारे लगाएंगे उसको?
हम्म।
तो गलती है, ये गलत है।
कर्नाटक सरकार ने ये क्यों किया, आपको क्या समझ में इसकी नीयत इसके पीछे की क्या दिखाई दे रही?
नहीं, कर्नाटक सरकार बीजेपी में बहुत बड़े इंटरनल डिविजन्स हो चुके हैं बहुत बुरी तरह से, और उनको समझ में नहीं आ रहा कि अपने इंटरनल डिविजन्स को कैसा करना।
हम्म।
खुद मुख्यमंत्री अपने ही विधानसभा के म्युनिसिपल इलेक्शंस हार चुके हैं, तो इसीलिए सब तमाशे कर रहे हैं।
हम्म। तो आप, आपको लग रहा है कि वहां से यूपी को भी अफेक्ट करने की कोशिश है, ऐसी मंशा दिखा?
नहीं, अब क्या, अब क्या देखिए, अब यूपी को इफेक्ट होता नहीं होता मुझे नहीं मालूम।
मोहसिन रजा मंत्री हैं यहाँ पर, वो कह रहे हैं कि जो भी होगा नियम से होगा, वो ये कह रहे हैं जो भी होगा नियम से होगा।
हम्म देखिए, मोहसिन रजा साहब हो या योगी आदित्यनाथ हो, हम आपके जरिए से उनको बात पहुंचाना चाह रहे हैं।
हाँ।
मदरसा मॉडर्नाइजेशन स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, पांच साल में आपने अपना फोर्टी परसेंट का हिस्सा का एक पैसा नहीं दिया।
हम्म।
हजारों टीचर्स उस मदरसा में पढ़ाते, हिंदी पंडित लोग हैं, ब्राह्मण लोग जो हिंदी पढ़ाते, उनको तनख्वाह नहीं दी गई। मैथ्स पढ़ाते हैं, साइंस, पांच साल से एक पैसा ना इन्होंने दिया ना मोदी सरकार ने दिया, और दावे करते हैं मदरसा मॉडर्नाइजेशन स्कीम के। आप
क्या रिलीजियस आइडेंटिटी की जरूरत है स्कूल में? क्या स्कूल में जरूरत है?
ये मेरी बात ने, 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 क्या संविधान खत्म हो जाता स्कूल में? क्या संविधान खत्म नहीं हो?
नहीं खत्म होता, आपको आजादी है।
हाँ हाँ बिल्कुल वही हम कह रहे हैं। अगर ये प्रधानमंत्री कहते हैं कि देश एक जीवित आत्मा है, तो संविधान भी एक जीवित आत्मा है। फिर संविधान मुर्दा नहीं है, किताब नहीं है। अगर कोई लड़का लड़की स्कूल के गेट्स में आता है तो तब भी संविधान साथ रहता उसके।
नहीं, सिविक्स में पढ़ाया जाता है, it's a living document.
हाँ, फिर अब प्रधानमंत्री को कोई बताए बात वो, मगर अगर मैं जा रहा हूं स्कूल में, मेरी लड़की जा रही है, मेरा बेटा है, तो क्या संविधान खत्म हो जाता उनके लिए?
हम्म।
नहीं खत्म होता ना। It doesn't, constitution is always there to protect them, to to protect their rights. वो हरेगा वो।
तो आपको लग रहा है कि अब ये कोर्ट से इसका निपटारा हो जाएगा?
अब दे, अब देखिए, कोर्ट हियरिंग कर रहा है और जो पिटिशनर के वकील है उन्होंने कहा कि मैं ब्राह्मण हूं, मेरा बेटा स्कूल को जाता है आ, आ, वो जो आ, आ, माथे पे तिलक लगाकर, वो कह रहे हैं, मैं तारीफ करता हूं, सलाम करता हूं वकील साहब को।
हाँ। हम्म।
उन्होंने कोर्ट को बताया, जज को, कि सर ये क्या है। आप देखिए मैडम, ये जो है ना एक मल्टीकल्चरल कंट्री है ये, और हमेशा रहेगा। इस देश की खूबसूरती है कि इसमें, इस देश में लाखों हजारों कल्चर्स हैं, रिलीजन्स हैं, इसको हम मानते ही नहीं है। अगर आप इसको एक ही तरह से करना चाहेंगे नहीं होगा, वो नहीं कर सकते उसको।
इतनी सीटें कहां कहां पर आपको उम्मीद?
नहीं, हमने भागीदारी परिवर्तन मोर्चा का हम हिस्सा है, बाबू सिंह कुशवाहा साहब को के साथ हैं और अति पिछड़ा समाज के, बिंद कश्यप समाज के लोग हैं। इसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा इरादा है कि अगर उत्तर प्रदेश जनता सत्ता देती है तो कुशवाहा साहब को मुख्यमंत्री बनाएंगे और हम करीब सौ के करीब विधानसभा की सीट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं, पूरी मेहनत कर रहे हैं, अच्छी मेहनत कर रहे हैं।
हम्म। आखिरी के दो सवाल जो सिक्योरिटी के आपको लेकर है, क्या उसमें बात कुछ आगे बढ़ी, क्या तस्वीर साफ हुई कि वो दोनों कौन थे रेड और व्हाइट हुडी वाले जिन्होंने फायर किया?
जी जी। अब ये यही तो हम
और जेड प्लस सिक्योरिटी पर आप क्या कह रहे हैं, क्योंकि अमित शाह जी ने, गृह मंत्री ने देश की संसद में रिक्वेस्ट किया कि आप ले लीजिए।
ना नहीं, मुझे नहीं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि भाई आप ये देखिए रेडिकलाइज क्यों हो रहे हैं, क्यों रेडिकलाइज हो रहे हैं, क्यों ये लोग बंदूक उठाकर गोली चला रहे हैं, कौन इनके पीछे दिमाग दे रहा है, आप उनको रोकिए ना। ये भी तो पुलिसिंग का हिस्सा है, ये भी तो इंटरनल सिक्योरिटी का हिस्सा है कि इनको बुलेट पर भरोसा है, बैलेट पर नहीं है, इनको संविधान पर भरोसा नहीं है, अपनी नफरत पर इनको एतमाद है।
हम्म।
तो मुझे एक कैटेगरी का स्टेटस बनाइए आप, मुझे वो शहरी हुकूक दीजिए ना, मुझे वो चाहिए। और क्या मेरी जान बचने से सबकी जान बच जाएगी? अरे आप कितने गरीब लोग, कितने महिलाओं का क्या होता है, आप क्या कर रही है सरकार बताइए, आप कुछ नहीं कर रही है ना, उनको सेफ्टी करिए।
हम्म।
तो ये इतना एम्फोसिस पॉलिटिशियंस पर क्यों हो जाता है, मुझे समझ में नहीं आता। हम कौन है, हम भी तो जनता, हम वोट डाली ना। अरे हम तो आटे की नमक भी नहीं है, मगर इतना फोकस मुझे नहीं चाहिए। मैं मैं 94 से पॉलिटिक्स में मैं कभी नहीं लिया, मुझे पसंद नहीं है ये बंदूक ब्रदर लोग अतराफ में फिर क्या क्या है ये, क्यों होना चाहिए? हम जनता के लोग हैं, और मेरा तो खुद अल्लाह के करम से कैसा कोई रिकॉर्ड भी नहीं है कि मैं खुद पिछले कोई, हाँ पॉलिटिशियन और रहूंगा हमेशा।
एक आखिरी सवाल, मेहनत तो आप खूब कर रहे हैं, पूरा घूम रहे हैं बहुत टाइम से उत्तर प्रदेश में, लेकिन सब कहते हैं अलग अलग जगहों पर जाकर दीवानगी आपके लिए है, दिल आपको दे रहे हैं, लेकिन वोट दे देंगे उधर अखिलेश को, क्योंकि उनको लगता है कि बीजेपी को अखिलेश और गठबंधन ही हराएगा।
वो गाना है ना, दिल दिया है सनम तो जान भी देंगे, तो ऐसा ही होगा, फिक्र मत करें।
जान देंगे आपके लिए, वोट देंगे, जान वोट मिलेगा कि नहीं सर?
हम देंगे, तुम, हम देंगे, हम बोल रहे, हम अने हम बोल रहे तुम, हम हम क्या बोल रहे हैं, आप दिल दो हम जान देंगे, बस इतना ही है।
सीट नहीं मिलेगा तो फिर क्या रह जाएगा? बहुत बहुत धन्यवाद आपका asaduddin owaisi जी हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
शुक्रिया, thank you.
मुरादाबाद से ये चर्चा आपने सुनी asaduddin owaisi से, जिनमें hijab से लेकर उनको ये यकीन है कि यहाँ पर वोट उनको मिलेगा और वो एक भूमिका अच्छी अपनी उत्तर प्रदेश के चुनाव में ध्रुवीकरण के खिलाफ हर बार की तरह बोलते हुए, सुरक्षा नहीं चाहिए ये एक बार फिर से दोहराते हुए। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक।